नमस्कार, मैं पीएम डीएनए सिंह और आप देख रहे हैं kamal hai yaar। इस वक्त की हम बात करने वाले हैं Nepal की एक ऐसी सेलिब्रिटी जिन्होंने अपने जीवन का सफर बहुत ज्यादा दुखों के साथ झेला, उन्हें यहां पे दुनिया से बहुत कुछ सुनना पड़ा और उसके बाद में एक ऐसा यहां पे फैसला लिया जिस फैसले ने उनकी पूरी जिंदगी ही बदल दी। आज वो यहां पे Hollywood तक मूवी के लिए ऑफर हो चुकी हैं। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Anjali Lama के बारे में, जिसे आज कौन नहीं जानता Nepal में। ना केवल दोस्तों Nepal में, जबकि उनकी पहुंच बहुत बड़ी है, भारत में भी उन्हें बहुत ज्यादा लोग जानते हैं और वो भी उनके फैन भी हैं। अब आप ये सोच रहे हैं कि हम उनकी बात क्यों कर रहे हैं, तो उनके लाइफ की स्टोरी सुनने के बाद आप भी उनके फैन हो जाओगे, I sure. तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको अगला अपडेट भी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Anjali Lama के बारे में तो आप जानते होंगे, लेकिन क्या आप Navin Kumar Waiba के बारे में जानते हैं? अगर आप जानते हैं तो आप बहुत कम लोगों में से हैं जो उनके बारे में जानते हैं। और अगर दूसरी बात ऐसे कहें कि Navin Waiba को कोई जानता है तो वो Anjali Lama के बारे में जानने के कारण उनके बारे में जानता है, या हम कह सकते हैं कि Anjali Lama का कोई फैन है तो वो ही Navin Waiba को जानता होगा, वरना तो शायद ही कोई जानता हो। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं ऐसी बातें क्यों कर रहा हूं, तो दोस्तों जो Anjali Lama है वही यहां पे Navin Waiba हैं। यानी कि पहले जब जन्म हुआ था Anjali Lama का तो वो एक यहां पे लड़की नहीं थी, वो एक लड़के के रूप में जन्मे थे। जी हां दोस्तों, उनका जन्म हुआ था जब Nepal में Nuwakot में, तो वो एक लड़के के रूप में जन्मे थे और उनका नाम था Navin Waiba. और अभी उनकी Age है वो 36 साल है। यानी कि अगर बात करें अभी की तो वो अब Anjali Lama एक लड़की हैं और जो कि Nepal की हैं, और पहली यहां पे Transgender मॉडल के रूप में उभर कर आई Anjali Lama, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी कहानी है। अब हम जानते हैं कि किस तरह से उन्होंने अपना ट्रांसजेंडर करवाया। मैं आपको बता दूं कि Navin Waiba ने भी अपना लिंग बदलवाने का फैसला कोई आसानी से नहीं लिया। उनकी पर्सनैलिटी काफी ज्यादा डाउन थी, उनमें यहाँ पे नवीन की बातें करें करने का तरीका कुछ ऐसा था कि वो काफी दुखी रहते थे अपनी पर्सनैलिटी को लेकर, और इसी वजह से उन्होंने एक कदम उठाने का फैसला लिया। और यहाँ पे थोड़ी सी बात ऐसे कर सकते हैं कि नवीन जो थे उनकी माँ उनके साथ थी हर कदम पर, उनके इस फैसले से भी वो नाराज नहीं थी। जबकि यहाँ पे बॉलीवुड की एक स्टार निक्की, उनके साथ उनका परिवार भी नहीं था, फिर भी उन्होंने ऐसा किया था। लेकिन नवीन के साथ ऐसा नहीं था, उनका, उनके पिता जरूर उनके साथ नहीं थे, लेकिन मां उनके साथ हर कदम पर थी। और देखना यह है कि नवीन जब से यहाँ पे Anjali Lama के रूप में Nepal के एक लोकप्रिय स्टार, ट्रांसजेंडर स्टार बने, उसके बाद तो उनकी तोती बोलने लग गई। ना केवल Nepal में उन्होंने फैन फॉलोइंग बटोरी, जबकि विदेशों में भी काफी ज्यादा अपना वर्चस्व छोड़ा। और वह Nepal की पहली Transgender मॉडल ही नहीं बनी, जबकि यहाँ पे लेक्मे फेम जो फैशन क्रीम आती है उनके चलते पहली मॉडल बन गई। वह Cannes Film Festival में चलने वाली पहली मॉडल बन गई। इसके बाद यहाँ पे जल्द ही अब उन्हें Hollywood के लिए अपनी शुरुआत करने का मौका भी मिल गया। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से, किन सिचुएशनों से गुजरकर उन्होंने अपना ट्रांसजेंडर करवाया। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज उनके पास ऑक्यूपेशन में मॉडल, एक्टिविटीज और एक्टर्स के रूप में वो जानी जाती हैं। उनका सबसे बड़ी बात यह है कि वो हॉट मॉडल हैं और उसके बाद उनकी Height भी काफी ज्यादा रोमांचित करने वाली है, क्योंकि वो एक लड़के थे और उनकी Height लगभग पांच फुट नौ इंच है, जो कि एक एक्टर्स के लिए बहुत बढ़िया Height है। और बर्थ प्लेस तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। अब हम बात कर लेते हैं Anjali Lama की। तो वो एक इंस्पिरेशन है बहुत से लोगों के लिए जो कि अपनी जिंदगी से या फिर अपने यहाँ पे शरीर से डीमोटिवेट होकर हार मान लेते हैं। तो हार मानना शायद यहाँ पे नवीन कुमार ने नहीं सीखा, क्योंकि अब तो वो Anjali Lama बन चुकी हैं और अब तो वो एक सेलिब्रिटी हैं, जबकि उन्हें हार का सामना भी शायद ना करना पड़े, क्योंकि अब तो उनके लिए एक लक कहें या फिर कुछ भी कहें, उन्होंने अपना लक खुद जगाया और अपने इस बड़े से फैसले को उन्होंने बिना हिचकिचाए पूर्ण किया और उसी के साथ ही वो एक यहाँ पे बढ़िया स्टार कास्ट मॉडल बन गई। दोस्तों आप क्या सोचते हैं Anjali Lama आई मीन की Navin Kumar Waiba के बारे में? अपने विचार कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। चलिए आज के लिए इतना रखते हैं, आगे कोई नया अपडेट मिलता है तो फिर आपके सामने हाजिर होंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको कल अपडेट भी सबसे पहले मिले।